नायक नहीं खलनायक है तू।
खलनायक के सीक्वल की कहानी क्या होगी? खलनायक मूवी में संजय दत्त से पहले किस स्टार को कास्ट किया गया था और खलनायक के सीक्वल की स्टार कास्ट इस बार क्या होगी? नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गरिमा तोमर, आपका दिल से स्वागत है हमारे चैनल Bollygrad Studioz की एक और नई वीडियो में। बॉलीवुड के famous film maker Subhash Ghai इन दिनों लॉकडाउन में अपने अपकमिंग प्रोजेक्ट्स को लेकर काम कर रहे हैं। साथ ही वो हर रोज अपनी फ़िल्म स्कूल के छात्रों को पढ़ा भी रहे हैं। इसके अलावा सुभाष घई अपनी सबसे चर्चित फ़िल्मों में से एक खलनायक के सीक्वल पर काम कर रहे हैं और साथ ही में कालीचरण का रीमेक बनाने की भी तैयारी कर रहे हैं। वहीं कालीचरण ही वो फ़िल्म थी जिससे सुभाष घई ने निर्देशक के रूप में अपने करियर की शुरुआत की थी। एक इंटरव्यू में सुभाष घई ने अपने अपकमिंग प्रोजेक्ट खलनायक सीक्वल और पुरानी वाली खलनायक को लेकर हाल ही में काफ़ी बातें की थी। सुभाष घई ने बताया था कि अभी उनके पास दो स्क्रिप्ट हैं और पिछले सात महीनों से वो कंटेंट क्रिएट करने पर काम कर रहे हैं। खलनायक के सीक्वल में पुरानी खलनायक की कहानी को आगे बढ़ाया जाएगा और सीक्वल में दिखाया जाएगा कि बल्लू का किरदार जेल से बाहर आता है। संजय दत्त ने ही सुभाष घई को खलनायक का अगला हिस्सा लिखने के लिए कहा था और सुभाष घई ने यह भी बताया कि इसमें उन्हें दो साल का वक्त लगा और वो ओरिजिनल फ़िल्म की तरह जवान विलन के साथ फ़िल्म पर आगे काम कर सकते हैं। वहीं साथ ही साथ ओरिजिनल खलनायक को लेकर भी सुभाष घई ने बातें की और एक ऐसे राज से पर्दा उठाया जिसे जानकर सब दंग रह गए। दोस्तों, ये फ़िल्म पहले हॉलीवुड में बनने वाली थी। जी हाँ, उमर शरीफ और अशोक अमृतराज के साथ मिलकर। अब आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अगर खलनायक को हॉलीवुड में बनाया जाता तो ये फ़िल्म कैसी होती। वेल, सोचकर ही काफ़ी एक्साइटिंग लग रहा है, लेकिन बाद में ये फैसला बदलकर इसे हिंदी में बनाने का फैसला किया गया। तो वहीं खलनायक में पहले Jackie Shroff और नाना पाटेकर को कास्ट किया गया था, लेकिन बाद में संजय दत्त के साथ मिलकर इस फ़िल्म को बनाया गया। सिर्फ़ इतना ही नहीं, पहले इस फ़िल्म को आर्ट हाउस की तरह बनाने का फैसला किया गया था, लेकिन बाद में डिसीज़न चेंज किए गए और खलनायक संजय दत्त के करियर की सबसे चर्चित फ़िल्मों में शामिल हुई। यहाँ तक कि संजय दत्त को खलनायक के नाम से ही जाना जाने लगा था। वेल दोस्तों, अगर इस फ़िल्म का सीक्वल बनता है तो सबसे ज़्यादा एक्साइटिंग रहेगा कि संजय दत्त के किरदार को कौन निभाएगा। और जैसा कि पहले इस फ़िल्म को हॉलीवुड में बनाने का प्लान था, तो क्या इस बार इसका सीक्वल हॉलीवुड में बनाया जाएगा या फिर से बॉलीवुड में ही किसी एक्टर को लेकर धमाका किया जाएगा?
अब इस फ़िल्म के सीक्वल की बात की जा रही है। वहीं फ़िल्म में Jackie Shroff के बेटे टाइगर श्रॉफ को लेने की भी बात कही जा रही है। संजय दत्त ने हाल ही में इस बात का खुलासा किया कि वो इस फ़िल्म का सीक्वल बनाना चाहते हैं और उन्होंने टाइगर श्रॉफ से इस बारे में बात भी की है। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि शायद खलनायक कभी बनती ही नहीं? दरअसल सुभाष घई अपने एक इंटरव्यू में बताते हैं कि वो एक बार हॉलीवुड गए थे।
वहीं के एक स्क्रिप्ट राइटर के साथ कहानी लिख रहे थे। ये दो लड़कों की कहानी थी। घई ने वहाँ देखा कि यहाँ डायरेक्टरों को किसी टेक्नीशियन की तरह फ़िल्म में शामिल किया जाता है। उनका डायरेक्टर जो राइटर और स्टूडियो करने को कहता, वो करते हैं और घर चले जाते हैं, जबकि बॉलीवुड में वो फ़िल्म के हर हिस्से से जुड़े रहते हैं। इंडिया लौटते वक्त फ़्लाइट में उन्होंने डिसाइड किया कि हॉलीवुड नहीं जाना, अपने देश में अपने मन का काम करेंगे। उस हॉलीवुड फ़िल्म की स्क्रिप्ट में घई ने माँ और लड़की का कैरेक्टर डाला और इसे टिपिकल मसाला फ़िल्म बनाने का फैसला किया। दोस्तों, दूसरी ही और आजकल ऐसा कई बार देखने को मिलता है कि फ़िल्म की हीरोइनों से नो प्रेगनेंसी क्लॉज साइन करवाया जाता है। इसका मतलब साफ़ है कि आप फ़िल्म में काम करते वक्त प्रेग्नेंट नहीं हो सकती। लेकिन 1990 के दशक में ये इतनी भी आम प्रथा नहीं थी। हालाँकि आम अब भी नहीं है क्योंकि बॉलीवुड इसे लेकर दो धड़ों में बटा हुआ है। 1993 में माधुरी से इस फ़िल्म के लिए नो प्रेगनेंसी क्लॉज साइन करवाया गया था। कारण था उनके और संजय दत्त के बीच बढ़ती नजदीकियाँ। संजय दत्त फ़िल्म की शूटिंग के दौरान सेट पर सबके सामने माधुरी के लिए अपने प्रेम का इजहार करते रहते थे, जबकि संजय दत्त की पत्नी ऋचा शर्मा उस समय न्यूयॉर्क में थी और कैंसर से जूझ रही थी। बावजूद इसके संजय और माधुरी की प्रेम कहानी मैगजीन्स की शोभा बढ़ा रही थी। सबको लग रहा था कि ये दोनों कभी भी शादी कर सकते हैं। घई भी उसी लिस्ट में थे। माधुरी ने क्लोज तो साइन किया, लेकिन संजय से अपने रिश्ते के बारे में कभी कुछ नहीं कहा। जैसे ही संजय का नाम बम्बई ब्लास्ट में आया, माधुरी ने उनसे दूरी बना ली। उन्होंने संजय के फ़ोन उठाने तक बंद कर दिए थे। वेल, जहाँ बॉलीवुड में सीक्वल्स और रीमेक की बाहर है तो ऐसे में खलनायक फ़िल्म का सीक्वल बनाने की चर्चा हो रही है। और खुद संजय दत्त इस फ़िल्म का सीक्वल बनाने को लेकर बेहद एक्साइटेड हैं और इस फ़िल्म में वो टाइगर श्रॉफ को कास्ट करना चाहते हैं। वेल, आपको क्या लगता है क्या संजय दत्त वाले कैरेक्टर को टाइगर श्रॉफ बखूबी निभा पाएँगे? नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ। ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और देखते रहिए हमारा चैनल Bollygrad Studioz.